मैं आपको बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मॉम्स केक में। आज का रेसिपी बहुत ही ब्यूटीफुल Butterfly केक का है। तो उसके लिए हम पहले केक को लेयर्स में कट कर लेंगे। इसका मैं थ्री लेयर्स बनाऊँगी, आप चाहें तो दो लेयर बना सकते हैं। इसको अच्छे से हम काट लेंगे लेयर्स को। उसके बाद हम यहाँ पे केक बोर्ड लेंगे, टर्न टेबल लेंगे, उसके ऊपर थोड़ा सा व्हिपिंग क्रीम फैला देंगे ताकि हमारा केक स्टिक करके वहाँ पे अच्छे से रहे। और उस पर हम एक लेयर लगा देंगे। उसके ऊपर हम शुगर सिरप लगाएंगे। शुगर सिरप का वीडियो आपको ऑलरेडी मिल चुका होगा। अगर आप शुगर सिरप बनाना चाहते हैं तो नॉर्मल पानी और चीनी ले सकते हैं मिला के, या फिर बॉयल करके भी ले सकते हैं। उसके बाद एक लेयर में दे दूँगी यहाँ पे व्हिपिंग क्रीम। उसके बाद स्ट्रॉबेरी क्रश में यहाँ पे वन टेबलस्पून भर के और, और थोड़ा मैं यहाँ पे दूँगी। एक क्रश देने से टेस्ट बहुत ही अच्छा बन जाता है केक का। नॉर्मल वैनिला केक नहीं रहता है, थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी का बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आ जाता है। और उस पर जो क्रश होते हैं, छोटे-छोटे स्ट्रॉबेरी के पार्टिकल्स होते हैं और बहुत ही टेस्टी लगता है। उसके बाद हम वही प्रोसेस रिपीट करेंगे, सेकेंड लेयर दे देंगे, शुगर सिरप दे देंगे, उसके बाद व्हिपिंग क्रीम एक लेयर और फिर स्ट्रॉबेरी क्रश। मार्केट में बहुत सारे क्रश अवेलेबल होते हैं, आप अपने मनपसंद के कोई सा भी चूज़ कर लीजिए और केक के अंदर दे दीजिए, बहुत ही टेस्टी लगेगा। उसके बाद ये थर्ड लेयर दे देंगे, आखिरी का लेयर, उसके ऊपर भी हम शुगर सिरप दे देंगे और उसके बाद हम साइड्स में क्रम कोट कर लेंगे। आप देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा क्रस्ट बाहर निकल गया है, उससे कोई दिक्कत नहीं होती है। आप साइड में बस उसको अच्छे से क्रम कोट कर लीजिए, एक्स्ट्रा व्हिपिंग क्रीम की ज़रूरत भी नहीं होती है। साइड्स में हम अभी आइसिंग करेंगे, तो व्हिपिंग क्रीम में साइड्स में पहले लगा रही हूँ और फिर ऊपर हम जितने बाकी स्पेस है केक को फिल करने के लिए ऊपर भी हम अच्छे से क्रीम दे देंगे। क्रीम की अच्छी सी एक लेयर बना देंगे, मतलब कि कोट कर लेंगे। उसके बाद हम स्क्रैपर से साइड स्क्रैप करेंगे। अगर आपके पास स्क्रैपर नहीं है तो आप पैलेट नाइफ से भी बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। अगर आप चाहते हैं स्क्रैपर यूज़ करना तो अगर आपके घर के घर में कोई पड़ा हुआ एटीएम कार्ड है या फिर ट्रांसपेरेंट शीट है जो कि ड्रेसेस में अवेलेबल होते हैं, जेंट्स का जो शर्ट आता है उसमें अवेलेबल होता है, वो आप ले सकते हैं। स्क्रैपर उसी से भी काम चल जाएगा स्क्रैपर से। स्क्रैपर का अच्छा बस स्मूथ आ जाएगा फिनिशिंग। तो यहाँ पे मैं अभी ऊपर का लेयर फिल करके और स्क्रैपर से स्मूथ कर रही हूँ साइड्स।
यहाँ पे मैं जेल फ़ूड कलर का पिंक कलर ली हूँ और वह एक ही ड्रॉप में मैं साइड्स में लगा रही हूँ। बस एक ही ड्रॉप का इस्तेमाल किया हुआ है यहाँ पे। साइड्स में मैं एक अच्छा सा लेयर बना दूँगी ताकि वो अच्छा सा इफ़ेक्ट आ जाए पिंक कलर का। यहाँ पे मैं पिंक butterfly यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मैं पिंक कलर चूज़ की हूँ। अगर आप चाहें तो आप अपने मनपसंद के हिसाब से कोई भी कलर ले सकते हैं। यहाँ पे मैं स्मूथ कर लूँगी साइड्स को, ऊपर का फिनिशिंग टच भी दे दूँगी, वो ऊपर का भी लेयर स्मूथ कर लूँगी और पूरा लेवल आउट कर लूँगी ताकि कोई भी लाइंस वगैरह ना दिखें। क्योंकि ऊपर हम कोई वैसा डिज़ाइन नहीं बना रहे, नॉर्मल रख रहे हैं, इसलिए बस नॉर्मल सा हम अच्छे से स्मूथ कर लेंगे। फिर साइड्स को हम नीचे जितने भी क्रीम फैला हुआ है, इसको आप कोई भी टिश्यू पेपर पे साफ़ कर ले या फिर घर के कोई पुराने कपड़े को धोकर साफ़ कर लीजिए। साफ़ करना ज़रूरी है ताकि हम नीचे का बॉर्डर जब बनाएँ तो वो अच्छे से दिखे। हालाँकि इस केक में कोई नीचे का बॉर्डर मैं नहीं बनाऊँगी। तो यहाँ पे ये सारे बटरफ्लाइज फॉन्डेंट के बने हैं। फॉन्डेंट का रेसिपी आप ऑलरेडी मेरे चैनल पे मिल जाएगा। Without marshmallow, without gelatin, without agar agar, without corn syrup का मेरा रेसिपी है, ज़रूर उसको देखिए। उससे मैंने ये बटरफ्लाइज बनाया है और बटरफ्लाइज में पूरे केक के साइड्स में दे दूँगी ताकि वो butterfly उड़ रहे हैं, एक बस टेक्सचर आ जाए। उसके बाद मैं गोल्डन का टू एम एम का बॉल लूँगी, शुगर बॉल्स जिसे बोलते हैं, उसको मैं बस थोड़ा बहुत दे दूँगी। उसके बाद ज़ीरो साइज़ का गोल्डन बॉल लेके फैला लूँगी। अच्छा सा एक डिज़ाइन आ जाता है। बहुत सिंपल है, आसानी से बिगिनर्स बना सकते हैं।